आज मैं आपके सांशे करने जा रही हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही मज़ेदार यम्मी जूसी गुड़ के मीठे चावल यानि के गुड़ का मुतंजन बनाने की रेसिपी जो मेरी मदर इनला की है जो बहुत ही मज़ेदार जो है बनते हैं तो चलिए शुरू करत हैं यहां पर हमने लिया है गुड़ हाफ से फिलो गुड़ हमने लिया है इस तरह से च्एपीसस में इसको तोड़ लिया है अब इसको वास करkov दें तो ठोड़का से थोड़ा सबta पानी आड़का करो 1 ग्लास पानी अड़के गुड़को सॉफ्ट होने के लिए रख देड ही से मसूरा वही हमने लिया है आप चाहें तो आपके पसंद के सेंटेट राइस या इसमाल आते हैं ईधना अगट घुल को पिक दिया है बिल्कुल बिल्कुल भी ना अट करें इस तरह से चावल को पकाए 95% तक चावल डन हो और इस तरह से पानी को स्ट्रेंड कर लिए और चावलों को दम दे दें तो चावल अब दम हो रहे हैं तब तक हमने चड़ा दिया है यहां पर गुड को मीडियम फ्लेम पे हलका सा जो है इसको मेल् कर दें सिर्फ मेल्ट करना है इसको ज्यादा पकाने की जरूरत नहीं है जब गुड मेल्ट हो जाए फ्लेम को आफ कर दें अब बारी है तड़के की यहां पर हमने लिया है खुला पतिला उसमें आट कर देंगे हाफ कप जो है घी के आट करने से शाइनी जो है चावल आपक पाउडर अच्छे से मिक्स कर दें और उसके बाद इसमें आट कर देंगे जो गुड हमने घोल के रखा हुआ था उसको स्ट्रेणर की मदद से स्ट्रें करते हुए इसमें डाल दें और बस इस चाशनी को जो है बॉयल होने देना है आब तो जब इस तरह से गुड की चाशनी बॉयल होने लगे इसमें आड कर देंगे चावल को सारे चावल इसमें आड कर दें और इसको अच्छे से हाइ फ्लेम पर पकाएं तब तक के सारी चाशनी जो है सोक ना हो जाए तब तक आप इसको पकने दें इस तरह से जब ये चाशनी खतम होने लगे सारे चावलों के साथ ये मिल जाए तब फ्लेम को लो कर दें और इस गुड के मुतंजन को दम पे दे दें 5-7 मिनिट्स के लिए आप इसको दम पे छोड़ दें और उसके बाद फ्लेम को आफ कर दें गर्मा गरम जो है मुतंजन बन कर तयार है गुड के मीठे चावल बहुत ही मज़िदार शाइनी जूसी यम्मी खिले खिले गुड के चावल बन कर तयार है अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूलना बहुत ही हल्दी रेसिपी है जरूर ट्राइ करिएगा भीर मुलाखात होगी ट्रेडिशनल रेसिपी के साथ तब तक गुआ में याद रखिए बाई अला आफिस बहुत है